सब्सक्राइब कीजिए heal with doctor YouTube channel को, साथ ही बेल आइकन भी दबाएँ ताकि आप लेटेस्ट हेल्थ रिलेटेड वीडियोस सबसे पहले देख सकें।
हेलो एवरीवन, सो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एडम्स ओलिवर सिंड्रोम के बारे में। ये एक रेयर जेनेटिक प्रॉब्लम है जिसमें mother and father both affected होते हैं या फिर म्यूटेशन ऑफ जीन होती है जिसका अभी तक पता नहीं लगाया जा पा रहा कि कौन सी म्यूटेशन होती है और किस फैक्टर की वजह से वो रिस्पॉन्सिबल है। इसमें हमारे जो जीन सेल्स बनाते हैं स्किन के एंड हमारी लिम्स के यानी हाथों और पैरों के जो सेल बनाते हैं उसकी म्यूटेशन हो जाती है, जिस वजह से स्किन नहीं बन पाती और कभी-कभी हमारे हैंड्स एंड लेग्स के अंदर भी डेवलपमेंटल डिफॉर्मिटी दिखती है। ये एक रेयर कंडीशन है जो कि बर्थ से प्रेजेंट है, यानी हम जब बचपन से हमारी ये प्रॉब्लम होती है। इसके बाद इसके अंदर जो प्राइमरी फीचर देखने को मिलता है वो है स्किन की एब्सेंस, जिसको हम मेडिकली बोलते हैं एप्लेसिया एबनॉर्मेलिया कटिस कॉन्जेनाइटा। साथ ही साथ हमें इसके अंदर हाथ और पैर की डेवलपमेंट में डिले भी दिख सकता है, साथ-साथ डेवलपमेंटल में डिफेक्ट भी दिखता है। ये एक वैरायटी ऑफ सिंड्रोम है और इसी को हम एडम्स ओलिवर सिंड्रोम बोलते हैं। जिन लोगों को एडम्स ओलिवर सिंड्रोम होता है उनकी स्किन नहीं बनती, उनकी जो स्कल है वो स्कल बोन्स दिखती है, जैसे कि आपको मैं पहले एक इमेज में दिखा चुका हूँ। इसके बाद इनकी जो बोन है वो अंडर डेवलप रहती है, जिस वजह से इनकी जो लिम्ब है यानी हाथ और पैर वो भी अंडर डेवलप्ड ही रहते हैं। अक्सर एडम्स ओलिवर सिंड्रोम के साथ न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को भी देखा गया है, जिसमें डेवलपमेंटल डिले, लर्निंग डिसेबिलिटी, साथ ही साथ ब्रेन का जो स्ट्रक्चर है उसकी फॉर्मेशन में प्रॉब्लम्स, जिस वजह से जो बच्चे के डेवलपमेंटल माइलस्टोन है, जब बच्चा खाएगा, कब बच्चा बैठ के खुद, अ, अपने विदाउट सपोर्ट बैठेगा, कब बच्चा चलेगा, कब बच्चा बोलेगा, इसको बोलते हैं डेवलपमेंटल माइलस्टोन। इसमें डिले आएगा। बच्चे की लर्निंग डिसेबिलिटी रहेगी, कहने का मतलब बच्चे को याद करने में दिक्कत आएगी। जब वो पढ़ाई करेगा तो उसे चीज़ें भूलने में आसानी होगी और याद करने में दिक्कत।
आप इस इमेज में क्लियरली देख सकते हैं कि कैसे Adams–Oliver syndrome की वजह से इस बच्चे की स्किन नहीं बनी है स्कल की। ये इमेजेस देखने में बहुत अजीब लगेंगी, पर ऐसी बीमारी हमारे वर्ल्ड में प्रेजेंट है। आप देख सकते हैं कि कैसे इस बच्चे के पैरों में डिफेक्ट है, इसकी उंगलियां बनी नहीं है और उंगलियां फ्यूज्ड हैं एक दूसरे से, यानी अंगूठा और जो इंडेक्स फिंगर है वो एक दूसरे से फ्यूज्ड है। इस तरीके की डिफॉर्मिटीज़ देखने को मिलती है हमें Adams–Oliver syndrome में। आप फिफ्थ इमेज में देख सकते हैं कि कैसे इस छोटे से बच्चे की उंगलियां मिली हुई हैं, एक उंगली छोटी है, एक उंगली बड़ी है, उंगलियां ज़्यादा हैं। ये सब चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि कैसे हम Adams–Oliver syndrome को डायग्नोस कर सकते हैं, यानी इसकी जांच किस तरीके से हो सकती है। सबसे पहले हम ब्लड टेस्ट कराएंगे। खून की जांच से हमें ये पता चलता है कि हमारे शरीर में हमारे ब्लड सेल्स कितने कम है या फिर कितने नॉर्मल से ज़्यादा हैं, और ये दोनों ही कंडीशंस किसी इन्फेक्शन को इंडिकेट करती है। अभी भी रिसर्च चल रही है इसके कॉजेज़ पे, इसी वजह से ब्लड टेस्ट कराना ज़रूरी है। हमें इससे डेफिशिएंसीज पता चलती हैं जो बॉडी में है, इन्फेक्शन का पता चलता है, साथ ही साथ बेसिक इलेक्ट्रोलाइटिक चीज़ों का भी पता चलता है। इसके बाद हम रेडियोलॉजिकल टेस्टिंग कराएंगे, जिसमें CT scan, x ray, MRI scan होता है। इन सभी के थ्रू हम ये देखेंगे कि पेशेंट की जो बोन्स है वो अंडर डेवलप्ड क्यों है, किस किस लेवल पे हैं और वो कितना उसे इफ़ेक्ट कर रही हैं। ECG and physical examination इसके बाद रहती है। फिज़िकल Examination में आपका जो थेरेपिस्ट, डॉक्टर या फिर कंसल्टेंट है वो आपको ढंग से डायग्नोस करता है, ये देखता है कि कौन सी मसल स्टिफ है और कौन सी मसल्स रिलैक्स है, किस मसल में कितनी स्ट्रेंथ है, कौन से जॉइंट्स में पेन है, फेस की किस एरिया में दिक्कतें हैं, माइलस्टोन कितने रीच हो चुके हैं और कितने नहीं, और स्किन कहाँ कहाँ की अफेक्टेड है और उसमें कोई इन्फेक्शन है या फिर कोई और दिक्कत। इन सभी को फिज़िकल Examination के थ्रू परखा जाता है, जांचा जाता है और इसके बाद इसका इलाज बनाया जाता है।
अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मैं ऐसे रेयर वीडियोस को आप तक लाता रहूँ। इसका ट्रीटमेंट की बात करेंगे तो इसका इलाज अभी तक बना नहीं है। रिसर्च आज भी चल रही है कि कैसे इसको जड़ से ख़त्म किया जाए, पर उसके लिए इसका कारण जानना ज़रूरी है। और आज तक भी हम Adams-Oliver syndrome का एग्जैक्ट कारण नहीं जान पाए हैं। इसकी जेनेटिक काउंसलिंग की जाती है, बट उससे ज़्यादा रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलते। तो जिन लोगों को ये दिक्कत है उनको इसके साथ जीना पड़ता है, बट हाँ, आप इसको मैनेज कर सकते हैं। ये दिक्कत ठीक तो नहीं, लेकिन हाँ, मैनेज ज़रूर हो सकती है। कोई भी डाउट हो तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करना मत भूलें। इसका इलाज में हमें सर्जरीज़ की ज़रूरत पड़ती है। हम plastic surgery, facial reconstruction surgeries करते हैं या फिर ऑर्थोपेडिक सर्जरीज़ करते हैं। न्यूरोलॉजिकल सर्जरीज़ का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इन सभी सर्जरीज़ की तरह से हम इस problem को मैनेज कर सकते हैं। इसके बाद दवाइयाँ दी जाती है, स्पेसिफिक सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं, जिसमें पेन किलर से लेकर डेफिशिएंसी को कम करने के लिए सप्लीमेंट्स मौजूद होते हैं, जो हमारी हेल्प करते हैं ताकि हमारी बॉडी के अंदर एक बेसिक बैलेंस बना रहे। Last but not the least, जैसे जैसे ये बच्चा बड़ा होता है और उसको चलने में दिक्कतें आती है तो फिज़ियोथेरेपी बहुत ज़रूरी है। आपका फिजियोथेरेपिस्ट आपको प्रॉपर एग्जामिन करता है कि किस मसल में कितनी पावर है, कितनी स्ट्रेंथ है, कौन सी मसल्स वीक है, किस मसल में स्ट्रेंथ है और कहाँ कहाँ जॉइंट में आपको problem है, कितनी लिम्ब लेंथ डिस्क्रिपेंसी है, यानी आपकी बोन की अंडर डेवलपमेंट की वजह से आपकी दोनों बोन्स में कितना डिफरेंस है, क्या उसको ब्रेस दे के या सपोर्ट दे के ठीक किया जा सकता है, उसके लिए वो आपकी हेल्प करता है, आपको एक्सरसाइजेस बताता है, साथ ही साथ आपको बैक टू नॉर्मल लाइफ में लाने के लिए आपकी काउंसलिंग के साथ साथ स्पेशल टेक्निक्स का भी यूज़ करता है। और इन सभी चीज़ों से वो आपको इस problem से आगे बढ़ने में हेल्प करता है, जिसके बाद आप अपनी डे टू डे लाइफ को अच्छे से आप कर सकते हैं, एनरोल हो सकते हैं। फिर भी अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट है, नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे।
तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। साथ ही कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स बताएं मुझे, ताकि मैं उन्हें बहुत जल्दी से जल्दी क्लियर कर पाऊँ। Thank you and wish you a very happy and healthy life ahead.